मादमिक विद्यालों की जनपत इस्तरिये बालक बाली का क्रिकिट प्रितियोगता का आयोजन एस सेंटर कॉलिज में आयोजित किया गया जिसमें जनपत भर के कई टीमों ने बर्चल कर भाग लिया और अपनी प्रतिभाग का प्रदशन किया सभी विजेता प्रतिभागी अब इस तरी प्रतिभाग करेंगे घेलो को बढ़ावा देने के लिए मादमिक शिक्षा विभाग द्वारा काम किया जा रहा है जनपत मुरादबाद में लगातार विभिन प्रतिभाग कराय जा रही है जिसमें मादमिक विद्यालों में पढ़ने वाले बच्चों को उस इसी उद्देश को लेकर मुरादबाद के बुद्वजार रचित ऐसा सिंटर कॉलिज में मादमिक विद्यालों की जल पदिस्तरिये क्रिकिट पितियोगता का आयोजन कराये गया, इस पितियोगता में बालक बाली काओं ने बढ़ चाल कर भाग लिया और अपनी मंदलिस्तरिये पितियोगता में पृतिभाग करेंगे, आयोजन समीती का ये कहना है कि विद्ध्यार्तियों की कला को दिखारने के साथ साथ खेल पितियोगताओं में आगे बढ़ाने की निये लगातार खेल पितियोगता आयोजन कराये जा रही है, इस पितियोगता में व प्रतियोगता अंडर 14 बालक बर्ग की यहां पर चल रही है जी जी हिंदू इंटर कालेज के सेयुज़न में इस प्रतियोगता का उद्गाटन विद्याले के प्रदानचार वीरेश कुमार जी और स्सके के सम्मानित प्रदानचार स्री रभी कुमार जी ने अभी खिलाडियो इसे परफें प्रात करके किया बालक बलिकाओं की है इंप ठीडी जुझे आज बालक और बालिकाओं की प्रतियोकता है बालिका बर्ग में तीन संकुल की टीम प्रति हिसाइफ कितने ओर करा राहा है मैच यहां पर 17य मंधुमी कैसा उस्साहा है किर्केट का खेल को लेकर निशीत रूप से जो हमारी राष्टिय टीम जो प्रजिस तरह का प्रदरशन करती है ने अंतराष्टिय अस तरफ है उससे हमारे बच्चों को मोठी वेशन मिलता है और किर्केट जैसे खेल में बहुत ज्यादा रुजहान बच्च